Hello everyone, welcome to back my channel. कैसे आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि Class 9 का सिलेबस क्या है, ठीक है। तो Class 9 का जो सिलेबस है, जैसे कि आपको पता होगा कि झारखंड बोर्ड का एग्जाम है वो डेट निकल के आ चुका है, जैसे कि 5 से और 6 तारीख को एग्जाम है Class 9 वालों का, ठीक है। तो Class 9 वालों के जो बच्चे हैं वो 5 और 6 दो दिन एग्जाम देंगे, जैसे कि पहला सब्जेक्ट मतलब जो पहला जो दिन रहेगा, ठीक है, फर्स्ट डे उस समय हिंदी प्लस इंग्लिश रहेंगे, ठीक है। और फर्स्ट सिटिंग में और सेकंड सिटिंग में आपको पता होना चाहिए कि सेकंड सिटिंग हमारा रहेगा साइंस प्लस मैथ्स 4 हो गया। और इसके सेकंड डे में जो 6 तारीख का रहेगा वो आपका रहने वाला सोशल स्टडी रहने वाला है। इसके साथ ही आपका जो अदर भी लैंग्वेज है जो कि संस्कृत वगैरह उर्दू वगैरह वो इसके साथ में रहने वाला है, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं वीडियो को देना करते हुए। तो सबसे पहले तो सबसे पहले जानते हैं भैया इसका सिलेबस है क्या। तो देखिए कहता है प्रथम साधिक परीक्षा पाठ्यक्रम नवंबर दिसंबर। अगर देखें कि फर्स्ट टर्म परीक्षा में कौन कौन सा टॉपिक पढ़ना है तो ये आपको दिया हुआ है। द फन दे हैड पढ़ना है, द रोड नॉट टेकन पढ़ना है, द साउंड ऑफ म्यूजिक का पार्ट 1 पढ़ना मतलब शहनाई पहले और बिस्मिल्लाह खान के बारे में सिर्फ और सिर्फ पढ़ना है। इसके बाद देन देखें तो विंड सुब्रमण्यम का पढ़ना है, द लिटिल गर्ल पढ़ना है, रेन ऑन द रूफ पढ़ना है। और इसके बाद टाइम टेंस हो गया और मॉडल्स हो गया, ठीक है। तो ये सब ग्रामर की रहेगी बात। द लॉस्ट चाइल्ड पढ़ना है और द टोटो पढ़ना है, ठीक है। ये हो गया टोटल कितने हो गए चैप्टर, तो टोटल चैप्टर हो गया नंबर 1 2 3 4 5 6 और 2 कितना हो गया 8, मतलब टोटल 8 चैप्टर आपको पढ़ने हैं Term 1 के लिए। 8 चैप्टर पढ़िएगा तब समझ आइए कि आपका जो है वो एग्जाम अच्छे तरीके से अच्छे तरह से अच्छे मार्क्स आप ला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। और इसके बाद देखते हैं ग्रामर का। तो ग्रामर में जैसे कि टाइम एंड टेंस का वीडियो हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं अपने चैनल पे, तो वहाँ जाकर आप जरूर देख लीजिए इसके बारे में। और रही बात की एक्टिव पैसिव वॉइस, तो एक्टिव पैसिव वॉइस का वीडियो हम जल्दी लेकर के आएंगे। और फिर इसका मॉडल्स, तो मॉडल्स भी हम जरूरी लेकर के आएंगे, मतलब आपका ये भी जो ग्रामर है। और पैसे तो आपको बता ही देते हैं, पैसे तो कोई दिक्कत, पैसे तो आप खुद से भी कर सकते हो। तो बहरहाल ये बात आपका डिटरमाइनर्स का, तो ये भी देख कोशिश करेंगे, ये भी डाल देंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग बिना कोई देर करते हुए हम लोग सबसे पहले ये सारे सिलेबस को कवर करने वाला है। आज का, आज का हमारा जो टॉपिक है वो सिर्फ बुक में जो 8 चैप्टर है, 8 चैप्टर इसको आज टोटल कंप्लीट करने वाला है, वो भी वीवीआई क्वेश्चन, जो कि हमारे वीवीआई क्वेश्चन जो कि परीक्षा में आने की दृष्टि आने की संभावना है, ठीक है। और साथ ही साथ ऑब्जेक्टिव का एमसीक्यू होने वाला है। तो चलिए एक एक करके शुरू करते हैं बिना कोई देर के। तो सबसे पहले आपका है द फन दे हैड, ठीक है। कहता है the story the fun they had is set, मतलब इन, कहता है ये story the fun they had किस में सेट है, तो ये फ्यूचर में सेट है, मतलब फ्यूचर की बात कर रहा है। देन क्या कहता है, Margie wrote about schools of the future in, मतलब जो मार्गी थी वो रोट मतलब लिखी थी, मार्गी रोट मार्गी ने लिखी अबाउट स्कूल, स्कूल के बारे में, of the future in her, अपने फ्यूचर भविष्य का, अपने भविष्य के बारे में अपने डायरी के बारे है ना, अपने डायरी में भविष्य को देखते हुए वो लिखी थी कि भैया क्या है नहीं कैसे हुआ था। कहता है where did Tommy find the book, जो टॉमी था वो बुक कहाँ पाया था, तो टॉमी ने इन द एटिक, एटिक रूम में पाया था। एटिक का मतलब समझते हैं ना, जो स्टोर रूम होता है उसको एटिक रूम कहते हैं। और ये नेक्स्ट क्या कहता है, नेक्स्ट हमारा सवाल है, कहता है हाउ ओल्ड इज मार्गी, मतलब मार्गी का एज कितना था, तो मार्गी का एज 11 ईयर्स था, ठीक है। मतलब मार्गी छोटी थी और टॉमी बड़ा था। तो how old is Tommy, Tommy कितना था, टॉमी 13 ईयर्स था, ठीक है। यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं करना है।
और नेक्स्ट क्या कहता कहता व्हाट अबाउट, कहता what about what did Margie write in her diary, मतलब अबाउट मतलब के बारे में, व्हाट किसके बारे में मार्गी जो थी वो अपने डायरी में लिखी थी। ये रियल बुक पाया था, है ना, रियल बुक के बारे में वो डिटेल्स बता कि रियल बुक क्या था, कैसा था, क्या कहानी थी, उसके बारे में वो लिख रही थी। नेक्स्ट क्या कहता है, who had never seen a book before, who had मतलब किसने, नेवर सीन मतलब कभी नहीं देखा था ये बुक इसके पहले, तो मार्गी कभी भी इसके पहले बुक नहीं देखी थी। नेक्स्ट का सवाल है, कहता है who was a round little man, round round little man कौन था, तो द काउंटी इंस्पेक्टर था, ठीक है। यहाँ पे इंस्पेक्टर का मतलब गोली चलाने वाला नहीं, यहाँ पे इंस्पेक्टर का मतलब जो कंप्यूटर वगैरह को बनाता है ना, मैकेनिकल, वो है। नेक्स्ट कहता है कि what is the name of Margie mother, Margie के मदर का नाम क्या था बताइए, तो मिसेस जोन्स था, ठीक है। कहता है how were the page of the book, ठीक है, उसका पेज किस प्रकार था, हाउ वर मतलब कैसा था, पेज कैसे दिखता था बुक का, तो वो था येलो एंड क्रिंकली, मतलब क्रिंकली मतलब समझते हैं ना, मुड़ा हुआ, मुड़ा हुआ, और येलो मतलब पीला कलर हो जाता है, जो कि पुराना बुक हो जाता है, पुराना बुक होगा तो पीला हो ही जाता है। कहता है on which date did Margie make an entry in her diary about a school, मतलब ये बात कब की हो रही है, अपने डायरी में जो भी है वो चीज़ पढ़ ले, ये लिख कब रही, तो ये बारह सितंबर इक्कीस सौ सत्तावन, मतलब समझ आइए कि ये two thousand two twenty one thousand fifty seven की बात कर, मतलब इक्कीस सौ सत्तावन अभी हम लोग देखे भी नहीं है, अभी बहुत ये देर की बात कर रहा है, अभी तो दो हज़ार बाईस से चल रहा है, इक्कीसवीं शताब्दी आएगा, फिर इक्कीसवीं से फिर आपका इक्कीस सत्तावन जाएगा, तो उतना देर तक आप समझिए कि तब तक ये बात हो रहा है, मतलब बहुत दूर की बात है ये, अब भविष्यवाणी किया गया है। नेक्स्ट कहता है what kind of teacher did Margie have, Margie के पास किस प्रकार का टीचर था, तो वो मैकेनिकल टीचर था, कंप्यूटर आता था भैया, और उसी के बगल में उसको बैठ के पढ़ना पड़ता था अकेले, है ना, इतने सारे दोस्तों के साथ नहीं पढ़ने के मिलता था। कहता है where was Margie school situated, situated मतलब स्थित था, तो मार्गी का स्कूल कहाँ स्थित था, तो next to the bedroom, next to her bedroom, उसके बेडरूम के जस्ट बगल में उसका स्कूल होता था। Which subject Margie was doing badly, कौन सा सब्जेक्ट में मार्गी जो थी वो बैडली थी, तो भैया उसका बहुत खराब जा रहा था ज्योग्राफी में, ठीक है। नेक्स्ट कहता है कि did Margie like the school, क्या मार्गी को स्कूल पसंद था, तो लिखेंगे आंसर नो, सी हेटेड, उसे स्कूल से नफरत था। बट कौन सा स्कूल पता है ना, जो लेटेस्ट स्कूल, उसका मतलब जो कंप्यूटर वाला स्कूल चलता था ना, वो स्कूल से नफरत था। हाँ, जो हम लोग अभी पढ़ रहे हैं वो स्कूल से उसको नफरत नहीं था जब पता चला तो, तो कहता है व्हाट डिड मार्गी हेट, तो वही स्कूल से उसको नफरत था। तो ये चैप्टर इस प्रकार से आपका कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट चैप्टर क्या रहने वाला है। देखिए मात्र मैंने पाँच मिनट में एक चैप्टर कंप्लीट कर दिया, तो इस प्रकार से आप लोग भी क्या करना है, एक बार रीडिंग करना, देख लेना है, ये रिवीजन हो रहा है, ठीक है। The poem written by Robert Frost is, the poem जो पोएम है वो लिखा गया रॉबर्ट फ्रॉस्ट के द्वारा, वो क्या है, अ, मतलब the poem written by Robert Frost is the road not taken. Road not taken जो है ये पोएम रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखा है। नेक्स्ट क्या कहता है, the poem, the poem the road not taken is about, किसके बारे में, मेकिंग चॉइस, मतलब भैया आप उस चॉइस नहीं कर पा रहे, मान लीजिए द रोड नॉट टेकन का मतलब मान लीजिए यहाँ पे दो रोड अगर मान लीजिए, ठीक है, ये दो रोड, और आप इधर से अब दोनों रास्ता जाएगा, ठीक है। आप समझिए अब किस रास्ते में जाना चाहिएगा। मान लीजिए आप कहीं जा रहे हैं और कि अब आपको नया नया रास्ता पता नहीं है, तो आपको प्रॉब्लम होगा कि भैया हम किधर जाएँ, इधर जाएँ किधर जाएँ, है ना। तो ये इसको कहते हैं मेकिंग चॉइस, मतलब चूज अपने चॉइस को मतलब कंफ्यूजन कराते कि कौन सा चॉइस हम चुनें। कहता the in which season the wood turns yellow, मतलब किस सीजन में जो मतलब वुड मतलब जंगल जो होते हैं वो येलो हो जाते हैं, पीले हो जाते हैं, बताइए। तो ये सीजन की बात हो रहा है ऑटम, पतझड़ के मौसम की बात हो रही है। द पोएट वाज क्या लिखा है, सॉरी बिकॉज, मतलब सॉरी मुझे कवि को दुख था, क्या दुख था बताइए। कहता है ही कुड क्या है, नॉट ट्रेवल बोथ रोड्स, मतलब उसे दुख ये हुआ कि भैया हम एक साथ में दोनों रास्ते का ट्रेवल नहीं कर सकते, इसी चीज़ का उसे खेद था, दुख था। कहता है which road had the poet chosen to travel, मतलब विच विच रोड मतलब कौन सा रोड, पोएट मतलब कवि, चूजन का मतलब चुना था, ट्रेवल यात्रा के लिए, तो उसने चुना था द सेकेंड रोड, ठीक है। नेक्स्ट कहता है the second road was, second road क्या था, लेस ट्रेवल मतलब ट्रेवल कम, यात्रा कम किया गया था, मतलब लोग उस पर कम चले थे इसलिए घास उस पर मतलब ज़्यादा हुआ था। अगर रोड मतलब ये दो रोड है मान लीजिए, ए और बी दो रोड हैं, अगर इसमें लोग जंगल का रोड है मान लीजिए, इसमें लोग बहुत कम लोग जाते हैं तो इसमें घास ज़्यादा निकल जाएगा बरसात के दिन में, ठीक है। अगर इसमें प्रत्येक दिन लोग आते जाते हैं तो इसमें क्या होता है कि घास फूस वगैरह नहीं निकलते, ठीक है, ना पैरों का निशान होता है। इस प्रकार से लेखक ने क्या किया था, कवि ने क्या किया था, सेकेंड रोड को चुना था। Which road was grassy and wanted wear, कौन सा ग्रासी था भैया, द सेकेंड रोड, चूंकि ग्रासी क्यों था, चूंकि इस पर लोग कम चले थे इसलिए ग्रासी था, घास वाला था। नेक्स्ट कहता है कहता I took the one less travel by and that has made all the difference, these line are taken from the poem. मतलब ये जो लिखा हुआ बात है ये किस कविता से लिया गया है, तो भैया ये द रोड नॉट टेकन से लिया गया है। आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए, ट्रेवल की बात हो रहा है, ट्रेवल मतलब यात्रा, यात्रा किसमें, द रोड नॉट टेकन में ही यात्रा की बात होगा। नेक्स्ट कहता है what did the poet do at the place where two roads diverged, कहता है स्टूड लॉन्ग, मतलब काफ़ी लंबे समय तक बेचारा वो खड़ा रहा, ठीक है, और देखता रहा कि हम कौन सा है नहीं है, क्या करें नहीं करें, कौन सा चुने, ये बहुत दुविधा में था। कहता है choices made by the poet and made all the difference in her his life wrong, मतलब जो चॉइस था उसका कहता है रॉन्ग चॉइस, मतलब अगर गलत चॉइस करते हैं तो मेड बाय द पोएट, मतलब कवि को क्या बनाता था, ठीक है, made by the poet had made all the difference in the life, उसके जीवन को बहुत ही अंतर था होता था। अगर आप गलती से कोई भी चॉइस को कोई भी फैसला गलत उठाते तो बहुत ही प्रॉब्लम हो जाता है। कहता main idea of the poem the road not taken is to do something difference and special, मतलब डिफरेंट चुना था और स्पेशल चुना था। इसके बाद नेक्स्ट अगला चैप्टर हुआ बिस्मिल्लाह खान के बारे में। कहता है where was Bismillah Khan born, Bismillah Khan का जन्म कहाँ हुआ था, डुबरा में हुआ था। कहता हु बैंड मतलब किसने बंद किया था प्लेइंग द पुंगी, पुंगी को पुंगी बजाने के लिए तो औरंगजेब ने बंद कर दिया था। Who improve the sound quality of the pungi, pungi के साउंड क्वालिटी को किसने इंप्रूव किया मतलब सुधारा था, तो ये बारबर ने एक नाइन है। कहता है Bismillah Khan a maternal uncle was, Bismillah Khan के मेटरनल अंकल का कौन थे भैया, अली बख्श थे। What was the name of Bismillah Khan father, Bismillah Khan के फादर का नाम क्या था, पैगंबर बख्श था। कहता हु इन्वेंटेड शहनाई, शहनाई मतलब का खोज किसने किया था, एक प्रकार से दिखा तो ये बार्बर ने, चूँकि उसके पहले तो पुंगी था। कहता where was the shehnai played traditionally, सबसे पहले इसको सबसे पहले राष्ट्रीय अगर देखा जाए तो सबसे पहले इसको सॉरी राष्ट्रीय बोलते हैं, सबसे पहले इसको बजाया कहाँ गया था, तो सबसे पहले इसको बनाया गया था ए रॉयल कोर्ट, मतलब राजा के दरबार में बजाया गया था शहनाई को। नेक्स्ट कहता है who brought shehnai in on to the classical stage, classical stage पर कौन शहनाई को बजाया था, मतलब बिस्मिल्लाह खान ने बजाया था। Who played shehnai on August fifteen nineteen forty seven at Red Fort, Red Fort में सबसे पहले शहनाई को किसने बजा के स्वागत किया था, तो बिस्मिल्लाह खान ने स्वागत किया था। बिस्मिल्लाह खान वाज कॉल्ड, कहा जाता है इसको खान साहब भी कहते हैं। कहता है Bismillah Khan was deeply attach to, मतलब ये डीपली अटैच थे किससे, द गंगा से। जब वो बजाते थे अपने शहनाई को तो गंगा के पानी का जो धारा था, जो आवाज़ था, उसी के तर्ज पर ये एकदम उसी पर धुन में आके गाते थे, उसे बहुत सुंदर लगता था गंगा नदी के बैठ के किनारे बैठ करके शहनाई को बजाना। देन कहता है कि when was Bismillah Khan awarded highest civilian award Bharat Ratna. कहने का मतलब ये कि व्हेन मतलब कब और वाज मतलब था, तो कब था बिस्मिल्लाह खान को अवार्ड किया गया था, है ना, उसको कब अवार्ड मिला था, highest civilian award Bharat Ratna कब मिला था बिस्मिल्लाह मतलब बिस्मिल्लाह खान को, तीन टू थाउजेंड वन मतलब दो हज़ार एक में। नेक्स्ट कहता है which award was given to Bismillah Khan, कौन सा अवार्ड बिस्मिल्लाह खान को मिला था, तो भारत रत्न मिला था, आपको अभी जब जस्ट पहले बताएं, तो ये भी चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब देखते हैं विंड से, कहता है who is the poet of the poem wind, मतलब हु इज द पोएट, इसके कवि कौन है विंड के, तो भैया सुब्रमण्यम भारती हैं। How does the poet ask the wind to come, how does the poet, कवि कहते हैं उससे पूछते हैं हवा से, मतलब किस प्रकार से हवा को आने के लिए कहते हैं, तो सॉफ्टली, है ना, सॉफ्टली आराम से। कहता how does the wind blow, blow मतलब कैसे बहती है, तो भैया वॉलेंटली बहती है, एकदम पूरा तेज बहती है। नेक्स्ट कहता है कि what has thrown down and torn the books on the shelf, shelf मतलब जो अलमारी होता है ना, वो सेल्ट की बात की जा रहा है। तो द विंड, विंड जो होता है ना, वो अगर मान लीजिए आप किसी चीज़ को रखें अलमारी पर, बुक रखें, उसके ऊपर कुछ भी रखें, तो हवा तेज़ चलती है तो उसको गिरा देती है और उस तरह से बुक भी फट जाता है। नेक्स्ट कहता है कि the windows and crushes the weak, मतलब विंडोज क्रश होता है, गिर जाते हैं, कौन, हु कौन, जो वीक होते हैं, द विंड गॉड, ठीक है, हवा के कारण। हवा जो होता है ना वो अगर कमज़ोर, अगर आपके पास विंडो है तो हवा उसको गिरा देगी, ठीक है। We can make friends with the wind god if we are strong, कहता है वी कैन मेक फ्रेंड, हम लोग दोस्त बना सकते हैं हवा को, कब, जब अब हम लोग स्ट्रॉन्ग रहेंगे तब, बिना स्ट्रॉन्ग के नहीं बनने वाला है, नहीं होने वाला है। नेक्स्ट कहता है द लिटिल गर्ल, जो कि कैथरीन मैन्सफील्ड ने लिखा है। कहता है हु वाज एलिस, एलिस कौन था? कुकमैन था। What was the name of little girl, little girl का नाम क्या था? केजिया था। Kezia was afraid of her, मतलब अफ्रेड मतलब डरा हुआ था। केजिया किसे डरी हुई थी? तो अपने फादर से, अपने पिताजी से डरी हुई रहती थी, हमेशा डरती थी। What did Kezia compare her father to, कहता है what did Kezia, Kezia compare करती थी अपने पिताजी को किससे करती थी? तो ए जेंट, जेंट का मतलब जीन, भूत जो होता है ना, जीन राक्षस से। कहता है what does Kezia father compare her to a brown owl, और जो उसके पिताजी हैं वो अपने बेटी को मतलब केजिया का कंपेयर करती थी एक ब्राउन ऑल मतलब उल्लू से उसका कंपेयर करती थी। मतलब पिताजी भी कंपेयर कर रहे हैं और बेटी भी, है ना। उसकी बेटी अपने पिता को एक राक्षस की तरह उसको मतलब कह रहे हैं कि ये राक्षस की तरह दिखते हैं, ऐसा कंपेयर कर रहे हैं, राक्षस की तुलना कंपेयर कर रहे हैं। और उसके जो पिता हैं वो कंपेयर कर रहे हैं किससे? एक उल्लू से कंपेयर कर रहे हैं अपनी बेटी को। नेक्स्ट क्या कहता है देखिए, कहता है व्हाट डज केजिया फादर का हो गया। कहता है what gift did Kezia want to give to her father on his birthday, अपने बर्थडे में जो था वो केजिया है ना, वो अपने मतलब पिताजी के बर्थडे में वो क्या देना गिफ्ट करना चाहती थी? तो ए पिन कुशन मतलब जो तकिया होता है ना, तकिया, पिन तकिया जो था उसको वो मतलब देने वाली थी, गिफ्ट करने वाली थी। Who had taken important papers of Kezia father and spoiled them, कहने का मतलब यह है कि who had taken important paper मतलब कि कौन सा महत्वपूर्ण पेपर लिया गया था ऑफ केजिया फादर का एंड स्पॉइल्ड देम, कहता है केजिया मतलब हु माने कौन, को किसने लिया था इम्पोर्टेंट पेपर मतलब महत्वपूर्ण पेपर जो था केजिया के पिताजी का जो मेन पेपर था, इम्पोर्टेंट पेपर था, उसको किसने लिया था और फाड़ा था? तो भैया केजिया ही फाड़ी थी कुल। How did Kezia feel when her father left for the office, मतलब how did Kezia feel, feel मतलब महसूस कैसा करती थी, व्हेन जब हर फादर उसके पिताजी लेफ्ट जब घर छोड़ के जाते थे ऑफिस, तब वो कैसा फील करती थी, कैसा महसूस करती थी। ए सेंस ऑफ रिलीफ मतलब से आराम महसूस करती थी कि हाँ हमारे पिताजी चले गए, हमको कोई दिक्कत नहीं है, अब आराम से रहेंगे, अब आराम से हंसी खुशी से रहेंगे। कहता what was the name of the cook in Kezia house, Kezia house के कुक का नाम क्या था? एलिस था। Who tore up father's great speech, अपने पिताजी के स्पीच को कौन फाड़ा था? तो केजिया फाड़ी थी। हु वर द क्या लिखा, मैकडोनाल्ड्स होगा, है ना, मैकडोनाल्ड्स, मैकडोनाल्ड्स होगा, नेबर्स मतलब पड़ोसी था McDonald's. How many children did Mister McDonald, देखिए यहाँ सही लिखा है लेकिन यहाँ गलत लिखा है, तो हम आपको बता दिए मैकडोनाल्ड्स होगा, ठीक है, ये रॉन्ग लिखा है McDonald's. How many children did Mister McDonald's है, तो उसके पांच बच्चे थे। मैकडोनाल्ड के कितने बच्चे थे? पांच बच्चे थे। वो क्या थे? पड़ोसी थे। नेक्स्ट कहता है कि हम बात करते हैं रेन ऑन द रूफ का, कोएट्स किनी ने इसका, इसको लिखा है इस कविता को। कहता है when the rain falls on the roof The sky is covered with dark clouds. कहता है व्हेन मतलब जब, द रेन फॉल्स मतलब जब वर्षा होती है, ऑन द रूफ छत पर, कब, स्काई जब स्काई हो जाते हैं आपके पूरे काले काले बादल से ढक जाते हैं तब वर्षा होती है। What does the poet like मतलब क्या कवि क्या पसंद करता है, डू व्हेन इट रेन जब वर्षा होती है तो बेचारा वो lie down on the pillow तकिए के नीचे सोना पसंद करता है। अजीब बात है। The poet feels a bliss when he presses ये पिलो मतलब ये पिलो सॉरी पिलो मतलब क्या कहते थे कवि जो थे ना, मतलब फील्स मतलब अच्छा महसूस करते थे, जैसे कि मान लीजिए प्रेस जैसे कि तकिया लगा दिए और उस पर माथा रख के सो गए तो उसको अच्छा फील होता था। What causes on an echo in the poet poet's heart, तो every tinkle on the shingles. Next कहता है कि the memories of comes in the poet mind his mother, वो अपने माँ को याद करता था। नेक्स्ट कहता है कि by pressing the pillow the poet feels joy, मतलब तकिया के नीचे सोना उसको मज़ा आता था और पसंद भी करता था। नेक्स्ट कहता था द लॉस्ट चाइल्ड, ठीक है अब नज़दीक आ गए, चलिए बहुत ही जल्द आपका ये कंप्लीट हो जाने वाला है। कहता the lost child, the child was lost in the fair, बच्चा मेला में गुम हो गया था, खो गया था। What sweet did the did child wanted to have, बच्चा कौन सा मिठाई पसंद करता था, बर्फी पसंद था उसको ज़्यादा। Who was tempted to have barfi garland and balloon in the fair, तो इन चाइल्ड द चाइल्ड मतलब बच्चे ने क्या किया था, उसको बर्फी है, गार्लैंड है, बैलून है, ये सब में मतलब घूम घूम के उसे पसंद किया था, लेकिन उसे नहीं मिल पाया था और जब मिला तो उसे पसंद नहीं आया। When did the child lose interest in her things that he had wanted earlier, ये बच्चा कब इंटरेस्ट खो देता है अपना, तो जब वह खो जाता है, बच्चा जब अपने पिताजी से खोता है तो उसे अपना अपना इंटरेस्ट भी खो देता है। माता पिता को खोना मतलब इंटरेस्ट भी खो देना, तो बच्चे को माता पिता से प्यार था, खिलौना से प्यार नहीं था, ये चीज़ साबित होता है इस कहानी से। The adventure of Toto Ruskin Bond ने लिखा है। कहता है Toto was, Toto was a monkey, Toto एक बंदर था। Who served as Toto third hand, उसका जो तीसरा हाथ के रूप में काम करता है उसका पूंछ था। देखिए बंदर का पूंछ जो है तीसरे हाथ के रूप में काम करता है, उससे भी पूंछ से पकड़ लेता है। कहता है how did Toto hand look, उसका हाथ कैसा दिखता था टोटो का, तो ड्राइड अप मतलब सूखा हुआ था, उसका हाथ सूखा हुआ था। अरे बंदर का हाथ में नहीं शोभेगा, बताओ बंदर है तो बंदर जैसा रहेगा ना, कितना कुछ कर लीजिए। From where did the grandfather buy Toto, from where मतलब कहाँ, उसके पिता मतलब दादाजी ने कहाँ पे टोटो को खरीदा था, तो भैया उसको उसके दादाजी फ्रॉम ए टोंगा ड्राइवर से खरीदा था। Who bought Toto from tonga driver grandfather, tonga driver से किसने खरीदा, तो ग्रैंड फादर ने खरीदा था। At what price was Toto bought, मतलब इसको पाँच रुपये में खरीदा गया था।
Where did the tonga drivers use to keep Toto, मतलब where did the tonga driver, tonga driver जो था वो टोटो का यूज करता था। टाइड फीलिंग है ना, टाइड टू फीडिंग ट्राउट। कहता है Toto brains was stuffed with numberless, है ना, मतलब वो इतना उसका दिमाग मतलब कह सकते हैं नंबर मतलब इसका कोई गिनती नहीं था, ठीक है। मिस शेप से मतलब जो उसका बर मतलब नॉटी नटखट जो कहते हैं ना, वो उसका नटखट करने का उसका कोई हिसाब ही नहीं था। Who throw who threw a plate at grandmother, मतलब किसने, कौन जो था वो ग्रैंड मदर पर प्लेट को फेंका, तो टोटो ने फेंका था। Who had torn author school blazer, school blazer को किसने फाड़ा था, तो टोटो ने फाड़ा था। The author family could not afford to the the frequent loss of, है ना, कर्टेन, कर्टेन्स का मतलब पर्दा, डिशेस थाली, क्लोथ मतलब कपड़ा। Where did grandfather decide to take a Toto, तो इसको सहारनपुर ले जाने का डिसाइड लिया था उसके दादाजी ने। Grandfather products produced his ticket at the railway turnstile. Grandfather gave Nana a slap across the haunch. Which part of the monkey added to it good looks? Tail, उसका जो टेल था वो बहुत ही सुंदर था, दिखता था अच्छा। Grandfather put Toto in to take him along the Saharanpur. Black canvas bag, मतलब काला बैग में उसको लेके गया था उसके दादाजी ने। The ticket collector called Toto, ticket collector ने टोटो को कहा था डॉग, कुत्ता समझ लिया था। द टिकट कलेक्टर चार्ज, उसके लिए इसको तीन रुपया फाइन भी मारा था। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आएगा तो आप वीडियो को करें लाइक, शेयर करें, कमेंट करें, अधिक से अधिक सब्सक्राइब, अधिक से अधिक अपने चैनल दोस्तों को शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें और अपने बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि जो भी वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और हाँ, आप फेसबुक पर फॉलो करना ना भूलें, हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है तो वहाँ पे जाके जो फेसबुक है वहाँ से भी फॉलो कर लें, ठीक है, वहाँ भी वीडियो अपलोड होता है, ठीक है। तो आप फेसबुक चलाते हैं तो फेसबुक पे भी जाके हमें फॉलो कर सकते हैं और वहाँ भी देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।